Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, इंडिया में government medical college की जो कट ऑफ है वो बहुत ही ज़्यादा हाई जाती है और इस बार तो 651 या 652 कट ऑफ रहेगी government medical colleges की। अभी ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जिनके Marks government की रेंज में नहीं आ रहे हैं, यानी कि उनके Marks 652 या 651 से नीचे हैं और वो इस बार MBBS करना चाहते हैं क्योंकि उनके ड्रॉप्स काफ़ी हो गए हैं, आगे वो एग्जाम नहीं देना चाहते, इस बार admission ही लेना चाहते हैं, तो वो private medical college में admission ले सकते हैं अगर उनके पास में बजट है। तो इसमें Marks के अकॉर्डिंग भी बजट होता है, यानी कि जिसके ज़्यादा Marks हैं तो उसका थोड़ा सा बजट कम लगता है और जिसके कम Marks हैं उसका बजट ज्यादा लगता है इसमें। तो अगर आपका, मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि इस College की इतनी Fees है, इतने Marks पर हो जाएगा, तो उतना आपका अगर बजट हो जाता है तो आप इस बार MBBS कर सकते हैं इन private कॉलेजेस में। काफी सारे State ऐसे हैं जो अपने State के private medical college other state candidate को शेयर करते हैं, लेकिन कुछ State ऐसे हैं जो अपने State की जो private medical college की सीटें हैं दूसरे State कैंडिडेट को शेयर नहीं करते, उनको क्लोज State कहा जाता है और बाकी को जो शेयर करते हैं उनको ओपन State कहा जाता है। तो मैं आपको आज ओपन स्टेट्स की कॉलेजेस के बारे में बताऊंगा, उनकी Fees के बारे में बताऊंगा और क्या Cutoff रह सकती है। तो इन कॉलेजेस में अदर State कैंडिडेट admission ले सकते हैं जिनका government में admission नहीं हो रहा है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं केरला State की। तो केरला education के हिसाब से भी बहुत अच्छा State है और बाकी यहाँ टोटल 19 College हैं। इन 19 College कॉलेजेस में इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह, टीचिंग फैसिलिटी, ये सब कुछ ठीक है क्योंकि ये सब पुरानी कॉलेजें हैं। और इनकी जो Fees रहेगी केरला State की, इंडिया में सबसे कम Fees वाला यही State है जिसकी 11 लाख पर ईयर की Fees रहेगी, जिसमें सब कुछ आ जाता है, ट्यूशन Fees भी आ जाएगी, hostel mess, other fees, books वगैरह का जो भी स्टूडेंट का एक्सपेंस होता है वो सारा 11 लाख में सब कुछ कंप्लीट पड़ जाएगा। यहाँ पर साढ़े चार साल की Fees देनी होती है यहाँ पर। और इस बार ऐसा माना जा रहा है कि इसकी जो Cutoff रहने की पॉसिबिलिटी है वो 600 एंड अबोव रहने की पॉसिबिलिटी है केरला State में। अब बात करें केरला, कर्नाटका State, तो कर्नाटका State भी education के लिए अच्छा State माना जाता है। यहाँ की भी सभी पुरानी College हैं, College बहुत अच्छी है, यहाँ पर education बहुत अच्छा है। तो इसमें टोटल 26 कॉलेजेस नॉर्मल Fees की हैं जिनकी Fees 11 लाख ट्यूशन Fees है, लेकिन 16 लाख से 20 लाख तक की भी यहाँ 6 कॉलेजें हैं जिनकी Fees ज्यादा है यहाँ पर। तो हॉस्टल, मेस, अदर एक्सपेंस लगा के इन 26 कॉलेजेस की टोटल Fees के बारे में हम बात करें तो ये 13 लाख पर ईयर की Fees पड़ जाएगी। और ज्यादा Fees वाली जो 16 से 20 लाख वाली जो Fees है उसमें 5 लाख पर कॉलेजेस ज्यादा पड़ जाता है इसमें, तो वो 18 लाख से अबोव पड़ जाएंगी वो कॉलेजें, यानी कि 18 लाख से 23 लाख तक वो कॉलेजें यहाँ आपकी Fees लग जाएगी उनमें।
ये नॉर्मल कॉलेजेस की कट ऑफ की बात करें तो 585 यहाँ पर कट ऑफ रह सकती है नॉर्मल कॉलेजेस की। अगर हम यहाँ पर बात करें इन जो छह कॉलेजेस की कट ऑफ के बारे में तो ये जो कट ऑफ है वो 475 तक आपको मिल सकती है यहाँ पर। अब बात करें छत्तीसगढ़ स्टेट की तो यहाँ जो नॉर्थ स्टेट हैं, जो नॉर्थ स्टेट के कैंडिडेट्स हैं, वो छत्तीसगढ़ स्टेट में भी कॉलेज लेना पसंद करते हैं, क्योंकि इनमें जो कट ऑफ है वो थोड़ी सी केरला और कर्नाटका से डाउन जाती है। और यहाँ तीन कॉलेजेज हैं, बजट इनका 13 से 14 लाख पर ईयर का पड़ जाएगा और कट ऑफ 570 मार्क्स रहने की पॉसिबिलिटी है। अब बात करते हैं यूपी स्टेट की, तो यूपी स्टेट ये तीन चार साल से थोड़ा सा पॉपुलर स्टेट बनता जा रहा है क्योंकि इसकी Fees इंक्रीज नहीं हो रही है और तीन चार साल से government ने भी यहाँ की कॉलेजों पर एक्स्ट्रा Fees जो हिडन Fees है वो लेने पर पाबंदी लगा दी है, तो इसमें कोई हिडन Fees नहीं लेता है। हालाँकि पचास साठ हजार या फिर लाख रुपए तक ये एग्जामिनेशन Fees या अदर Fees के नाम से ले सकते हैं कॉलेजेस। कुछ कॉलेजेज हैं जो इस प्रकार की हिडन Fees ले सकते हैं, लेकिन फिर इसका टोटल हम बजट देखें तो इनकी अलग-अलग कॉलेजेस की अलग-अलग Fees है। मिनिमम 14 लाख सब कुछ इसमें आ जाएगा, हॉस्टल में अदर Fees वगैरह, और मैक्सिमम 17 लाख Fees रहेगी यहाँ के कॉलेजेस की यूपी स्टेट की। कट ऑफ की बात करें तो 370 मार्क्स यहाँ कट ऑफ जा सकती है। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने 350 बताया था, लेकिन इस बार फिर भी Fees इंक्रीज नहीं हुई है, इसलिए ये मैं मान रहा हूं कि 370 के नियर बाई इस बार यहाँ की कट ऑफ चली जाएगी, क्योंकि सबसे कम कट ऑफ वाला यही स्टेट है जिसमें Fees कम पड़ती है। यहाँ पर हरियाणा स्टेट की बात करें तो हरियाणा स्टेट में 6 कॉलेजेस हैं, 17 लाख पर एनम के हिसाब से यहाँ Fees पड़ जाएगी और 275 कट ऑफ रह सकती है हरियाणा स्टेट के लिए। अब राजस्थान स्टेट की बात करते हैं तो राजस्थान स्टेट में 9 यहाँ पुरानी कॉलेजेस हैं और 2 इस बार ओपन हो रही हैं, तो टोटल 11 कॉलेजेस यहाँ private हैं। ये भी second राउंड से ओपन टू ऑल है, ये सॉरी थर्ड राउंड से ओपन टू ऑल है, और इसमें जो पर एनम Fees लगती है वो मिनिमम 24 लाख से स्टार्ट होती है और आगे 30 35 लाख तक भी पहुंच जाती है। ये इसमें जनरल कोटा और मैनेजमेंट कोटा अलग-अलग होता है, तो मैं यहाँ जनरल कोटा की मिनिमम Fees बता रहा हूँ, 24 लाख से यहाँ मिनिमम Fees है राजस्थान में। अदर स्टेट कैंडिडेट admission ले सकते हैं, क्वालिफाइंग Marks पर भी यहाँ admission मिल जाता है, यानी कि इस बार 164 Marks पर भी अदर स्टेट कैंडिडेट को यहाँ पर admission मिल जाएगा राजस्थान स्टेट में। अब बात करें हिमाचल की, तो हिमाचल यहाँ एक ही College है, 1 करोड़ टोटल इसकी Fees पहुंच जाती है और 300 तक ये College मिल जाएगी। उत्तराखंड की बात करें तो यहाँ 3 private medical college हैं, 18 से 24 लाख तक की इसकी Fees रहती है, अलग-अलग Fees है तीनों कॉलेजों की, और 350 तक का स्कोर इसमें पहुंच जाता है। बिहार की बात करें तो यहाँ 8 कॉलेजेस हैं और 15 से 22 लाख तक की इसमें जो Fees है, सबसे कम Fees यहाँ कटिहार medical college की है और सबसे ज्यादा Fees जो नई College है आरजे उसकी है यहाँ 22 लाख तकरीबन यहाँ Fees बैठ जाती है उसमें। 250 Marks पर इस बार सिलेक्शन होने की पॉसिबिलिटी है बिहार स्टेट में। अब बात करें वेस्ट बंगाल की, तो वेस्ट बंगाल में सबसे ज्यादा Fees पड़ती है यहाँ पर। टोटल एट कॉलेजेज हैं, 82 लाख से लेके 1 करोड़ 10 लाख Fees पड़ जाती है टोटल इसमें, और 200 तक इसमें सिलेक्शन हो जाता है। तेलंगाना स्टेट की बात करें तो यहाँ 23 private medical कॉलेजेस हैं और 14 से 16 लाख तक का बजट यहाँ पहुँच जाता है। अलग अलग College की अलग अलग Fees है यहाँ पर, 470 तक कट ऑफ जा सकती है। आंध्रा की बात करें तो 16 यहाँ नॉन माइनॉरिटी medical college है और दो यहाँ पर माइनॉरिटी medical college है। Fees 16 लाख तक पहुँच जाती है, 520 तक यहाँ सिलेक्शन होने की पॉसिबिलिटी है। तमिलनाडु स्टेट की बात करें तो यहाँ 24 private medical कॉलेजेस हैं, 16 से 19 लाख तक का बजट होता है यहाँ पर और 400 तक seat मिलने की पॉसिबिलिटी है। त्रिपुरा स्टेट में एक पुरानी medical college है, इस बार एक नई College ओपन होने की पॉसिबिलिटी है। मैं श्योर नहीं हूं कि ये ओपन हो ही जाएगी। अगर पुरानी medical college भी हम देखते हैं तो 15 लाख पर ईयर की Fees पड़ती है यहाँ पर। त्रिपुरा स्टेट में अदर स्टेट कैंडिडेट के लिए यहाँ रिजर्व होता है, जबकि अदर स्टेट में बाकी सारे जो मैंने कॉलेजेस बताए हैं उनमें किसी में भी कैटेगरी वाइज रिजर्वेशन नहीं होता अदर स्टेट के लिए, उसमें सभी कैंडिडेट जनरल कैटेगरी में कंसीडर होते हैं। लेकिन त्रिपुरा स्टेट में कैटेगरी वाइज यहाँ अदर स्टेट कैंडिडेट के लिए 20 सीट्स हैं यहाँ पर। उन 20 सीट्स की जो कट ऑफ रहेगी इस बार वो जनरल की मैं बता देता हूँ 535 रह सकती है और ओबीसी की 475 रह सकती है। 15 लाख पर एनम इसकी Fees रहती है अदर स्टेट कैंडिडेट के लिए। पौंडुचेरी स्टेट में तीन private medical कॉलेजेस हैं और यहाँ 20 लाख के नियर बाई इसकी Fees पड़ जाती है पर ईयर की, सब कुछ मिला करके। वैसे तो 16 लाख है, लेकिन अदर एक्सपेंस से होने से ये 20 लाख तक बैठ जाती है और यहाँ 250 तक के स्कोर पर मिलने की पॉसिबिलिटी है। तो ये जानकारी थी कॉलेजेस के बारे में। अदर स्टेट में ओपन कोटा के कैंडिडेट जो भी admission लेना है, जो देखना है admission, मैंने आपको बता दिया है, उसके मुताबिक आप प्लान कर सकते हैं। इन स्टेट में कौन सी College में कितनी कट ऑफ रहती है, college wise fees, college wise cut off, इसका आप हमारी इस बुक से देख सकते हैं। तीन बुक हैं, MCC की बुक है ऑल इंडिया की, स्टेट की बुक है, ayush वेटनरी की बुक है। इन तीनों बुक्स में अच्छी तरह समझाया गया है, इसमें कट ऑफ दी गई है, चॉइस लिस्ट दी गई है और फ्लो चार्ट से Counselling प्रोसेस को समझाया गया है। ऐसे ही स्टेट की बुक में हर एक स्टेट के बारे में फैसिलिटी दी गई है, आप देख सकते हैं, private government सभी के बारे में समझाया गया है। ayush वेटनरी की बुक में भी ये सारी फैसिलिटी है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप इन तीन बुक्स का लिंक है डाउनलोड कर सकते हैं या हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे। आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं, लेकिन हमारी पेड सर्विसेज लिमिटेड हैं, वो हम कुछ दिन में अभी क्लोज कर देंगे। तो ये जानकारी थी ओपन स्टेट के बारे में, आपको कहाँ College मिल सकती है, आपका बजट कितना होना चाहिए, ये मैंने आपको मोटा मोटी जानकारी दे दी है और बाकी जानकारी आप हमारी बुक से ले सकते हैं। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।